अफगानिस्तान में चल रहे नरसंहार से समस्त विश्व चिंतित है। लहा तालिबानी सेनाएं अफगानी नागरिकों के साथ साथ महिला और बच्चों पर क्रूरता से जुल्म ढा रहे हैं। यह कृत्य मानव एवं मानवता के खिलाफ है। अफगानिस्तान में चल रही इस विध्वंसक तथा समाज विघटनकारी गतिविधियां तथा क्रूर मानसिकता को सच्चे धर्म के मार्ग पर लाने के प्रयास हेतु राजराजेश्वरी आश्रम शरबगांव परसोड़ी तालुका सावनेर के गुरुवर्य राजकुमार बसरवार के पावन सानिध्य में भव्य महायज्ञ का आयोजन आगामी 5 सितंबर 2021 को रविवार को किया गया है। गुरुवर्य गुरुजी का मानना है कि यज्ञ के पावन अग्नि में राग, द्वेष, लोभ, मति, अहंकार, तामसी प्रवृत्ति के साथ साथ कुंठित मानसिकता का पतन होकर सुख, शांति और सौहार्द का वातावरण निर्माण होकर विश्व में शांति निर्माण होती है। यज्ञ कुंड से निकलने वाली सकारात्मक ऊर्जा विनाशकारी प्रवृत्तियों के विनाश निश्चित तौर पर होता है। इसी प्रकार का यशस्वी प्रयोग राजराजेश्वरी आश्रम द्वारा corona महामारी काल में भी किया गया, जिसके सकारात्मक परिणाम आ गया है और corona संक्रमण में तेजी से कमी आई थी। यही महायज्ञ की महिमा है और 5 सितंबर को संपन्न होने वाले विश्व शांति महायज्ञ को भी परिणाम सकारात्मक होंगे और अफगानिस्तान समेत समस्त विश्व में शांति का वातावरण निर्माण होगा, ऐसा विश्वास व्यक्त करते हुए सभी से अनुरोध किया कि वे भी अपने अपने घरों में आने वाले 5 सितंबर को दोपहर 1 से 5 बजे तक विश्व शांति हेतु 108 आहुतियां दें।
मेरा तो मानना है कि हमारी धर्म परंपरागत के हिसाब से जितना भी हम कार्य करते हैं, जिससे हमको पूरा सुनिश्चित यश मिलता है। और हमारा चाहना है कि जीव हितार्थ, ग्राम हितार्थ, देश हितार्थ, विश्व हितार्थ अगर करेंगे तो ज़रूर हमको इसमें लाभ मिलेगा। अ, मेरा मानना है कि मैंने और उसके रिजल्ट भी देखे कि छब्बीस पाँच को जब मैंने यज्ञ यहाँ करवाया इस कुंडों के ऊपर में, तो इस कुंडों के ऊपर में यज्ञ करने के बाद में बहुत सारी चीज़ें हमको सब बहुत अच्छा रिजल्ट मिला आज।
BCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडोले की रिपोर्ट।